एक यूट्यूबर का मैंने रील देखा था जिसमें था कि अपनी बीवी को साड़ी कैसे पहनाए, तो आज मैं उन्हीं के लिए ये साड़ी ड्रैप करके बता रही हूँ। तो जब आप पहला राउंड उनको टक करें, मतलब स्टार्टिंग से टक करें, तो कमर के दोनों साइड से उन्हें कहिए कि आप अपने पैर से इसे दबा लीजिए, नहीं तो आपकी साड़ी छोटी हो जाएगी। फिर उसके बाद साड़ी के सारे सलवट निकाल लेना, उनको कहना कि फिर आप अपना पल्लू ले लीजिए। देखो जो न्यू कपल होते हैं ना, तो आप अगर लंबा लंबा पल्लू लेते हैं ना तो ही बहुत सुंदर लगता है। तो घुटने से थोड़ा नीचे तक का तो पल्लू आपको लेना है। फिर ऊपर के फैब्रिक को एक वी शेप में अपने प्लेटी <laughs> पेटीकोट और साड़ी से एक सेफ्टी पिन लगानी है। थोड़ा एक दो हाथ जितनी जगह छोड़कर फिर बाकी जो भी फैब्रिक बचेगा ना उसकी आपको प्लेट्स बना लेनी है। प्लेट्स को टाइट पकड़ के रखना, कॉटन की साड़ी है तो नहीं छूटेगा, पर जो सिंथेटिक साड़ी होती है वो प्लेट्स छूट जाती है। उसके बाद आपको लग रहा है कि अब प्लेट्स नहीं बनेंगी, फिर आपको उस छोटे से फैब्रिक को छोड़ देना है। बची हुई सारी प्लेट्स को ऊपर नीचे से सारे एडजस्ट कर लेना है कि सारी एक इक्वल हो जाए, ऐसे नहीं कि कोई नीचे जा रही नहीं तो फिर सारी प्लेट ऊपर नीचे लगेंगी। फिर आप अपनी मिसेस से पूछ लें कि डियर आप साड़ी पहन रहे हो, चप्पल पहनोगे कि सैंडल, तो वो कहेंगी जी मैं तो सैंडल पहनूंगी। तो फिर आप पूछिए कि आपको कितनी लंबाई की सैंडल है, तो इतनी ऊंचाई की सैंडल है, तो उतनी ऊंचाई लेने के बाद फिर जितना भी फैब्रिक ऊपर बचेगा उसको आपको अपने पेटीकोट में टक कर देना है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा प्लेट्स को फैला लीजिए ताकि चलने में आसानी होती है। और यहाँ साइड में जो थोड़ा सा फैब्रिक बच जाता है प्लेट्स बनाते वक्त, जिसकी प्लेट नहीं बन रही है, उसे आप कमर के कोने पे ही टक करें, पीछे ना ले जाएँ। और आगे से प्लेट्स को स्टेप बाय स्टेप, ऊपर वाली को थोड़ा पीछे, नीचे वाली को थोड़ा आगे, तो ऐसा करने से उनको चलने में आसानी होगी, बैठने में आसानी होगी और साड़ी का लुक भी बहुत सुंदर फूला फूला सा आएगा। मतलब फूला फूला नहीं, मतलब प्लेट्स फैली फैली दिखेंगी। और कई साड़ियाँ अगर आप उन्हें फूली फूली पहना रही है, जैसे कॉटन की होती है, पहनने के बाद फूली फूली नज़र आती है, तो उन साड़ियों की भी ट्रिक मैं बता रही हूँ। पर उससे पहले आपको ये करना है कि अपनी प्लेट्स को ऊपर नीचे से अरेंज कर लेना है ताकि क्रीज़ बन जाए। अगर प्रेस नहीं कर पा रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा सेक्शन लो, थोड़े थोड़े सेक्शन को इक्वल करो और हाथ से ही प्रेस करते जाओ। तो ऐसा करने से क्या होगा, ये फूली फूली साड़ियों में क्रीज बन जाएगी जो कि बाद में बहुत सुंदर लगने वाली है। दो बार सेक्शन लेने के बाद तीसरा सेक्शन आसानी से हो जाएगा, थोड़ा बड़ा सेक्शन भी आप ले सकेंगे और इजीली साड़ी ड्रैप हो जाएगी। देखो साड़ी पहनने का सबसे पहला नियम यह है कि आप साड़ी को देख के घबराए नहीं कि उसे कैसे पहनेंगे। साड़ी बहुत ईजी तरीके से आप पहन सकते हो, बस कुछ सिंपल स्टेप्स को फॉलो करते जाइए और <clears throat> पूरी निष्ठा के साथ। अब प्लेट्स बनाने के बाद क्या होता है, यहाँ पर ये जो फर्स्ट प्लेट होती है ये थोड़ी ऊपर हो जाती है, तो आपको वापस से सेफ्टी पिन निकालनी है और ऊपर से सिर्फ फर्स्ट प्लेट का फैब्रिक ही आपको नीचे करना है और किसी प्लेट का नहीं। फिर आपको सेफ्टी पिन वापस लगा लेनी। अब शोल्डर की प्लेट्स की बात करते हैं, जिगजैग बनती है। इसमें आपको ये बात ध्यान रखनी है, जो साड़ी का नीचे का फैब्रिक है वो ऊपर की साइड शो करेगा और ऊपर वाला नीचे, यानी कि आपके नेक की तरफ आएगा और ऊपर वाला आपके शोल्डर की तरफ खुलता हुआ नजर आएगा। क्योंकि कई बार ये मिस्टेक हो जाती है, हम दोनों साइड्स को नेक की साइड कर लेते हैं या दोनों साइड ही हम अपने शोल्डर की साइड उसे ओपन कर लेते हैं, तो वो उस कंडीशन में आप पल्लू लेने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आएगी। जितना हो सके आपको हाथ पीछे लेके सेफ्टी पिन लगानी है। खड़ी सेफ्टी पिन यहाँ लगती है और कमर में जो सेफ्टी पिन लगेगी वो आड़ी लगेगी। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। So please thanks for watching.